सो हेलो दोस्तों यार, कैसे आप सभी लोग। आज का वीडियो काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक पर होने वाला है। जी हाँ गाइस, काफी सारे फ्रेंड्स के कमेंट आ रहे थे कि यार कौन सी Electric Scooter 2023 में बेस्ट होगी जिसमें जो आपको सबसे पहले जो अच्छी खासी क्वालिटी मिले विद आपको जो है सर्विस जो होती है, मतलब अगर आप जो है पहले Electric Scooter लेते टाइम जाते हो तो आपको सर्विस काफी अच्छी मिल जाती है। अगर अपने Electric Scooter में कुछ प्रॉब्लम आता है तो आप लेकर जाते हो शोरूम में तो आपको वहाँ पर सर्विस जो है अच्छी नहीं मिल पाती है, काफी आपको जो है टेंशन हो जाता है, काफी झंझट आपको यहाँ पर जो है देखने को मिल जाती है सर्विस के मामले में। तो गाइस ऐसे कुछ पांच Electric Scooter के बारे में बात करने वाला हूँ, ब्रांड के बारे में बात करने वाला हूँ। अगर 2023 में कोई Electric Scooter लेने का प्लान कर रहे हो तो इन पांचों में से कोई भी ले सकते हो, आपको जो है अच्छी सर्विस देखने को मिलने ही वाली है। और सबसे पहले गाइस ये वीडियो जो कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, क्योंकि यार हमारा चैनल इतना भी बड़ा नहीं कि हम जो ब्रांड से स्पॉन्सरशिप लेकर जो वीडियो बनाए, इसलिए मतलब ये आपके हेल्प के लिए बनाए जिसमें जो आपको पता चल सके कि यार 2023 में कौन से ऐसे ब्रांड है जिसमें आपको जो अच्छी सर्विस देखने को मिल जाती है। तो चलिए बात करते हैं नंबर फाइव ब्रांड के बारे में। तो फाइव नंबर पर गाइस आपको देखने को मिल जाता है ओला इलेक्ट्रिक। जी हाँ गाइस, ओला इलेक्ट्रिक स्टार्टिंग में काफी दिक्कतें आई थी, काफी मतलब एक कस्टमर ने तो अपने Electric Scooter को जो जला दिया था क्योंकि सर्विस अच्छी नहीं मिल पा रही थी। लेकिन लेकिन अभी यहाँ पर जो ओला ने काफी इंप्रूवमेंट किया है, काफी एक्सपीरियंस सेंटर प्रोवाइड किए एंड ऑल ओवर इंडिया आपको यहाँ पर जो सर्विस वगैरह प्रोवाइड हो जाती है, लेकिन काफी हैप्पी कस्टमर भी है, इसलिए नंबर फाइव पर हमने इसको ओला पे रखा है। एंड 2022 में गाइस टॉप वन पर जो है ओला इलेक्ट्रिक था। उसके बाद नेक्स्ट ब्रांड के बारे में बात करते हैं, फोर्थ नंबर पर गाइस आपको जो है देखने को मिलने वाला है न्यूली प्रोडक्ट इनका लॉन्च हुआ है हीरो मोटोकॉर्प का गाइस विडा Electric Scooter, जैसे कि आप सभी को पता होगा, जो कि अभी फिलहाल अवेलेबल हो चुका है। बट काफी सारे फ्रेंड्स बोले कि आप कैसे बोल सकते हो इसकी सर्विस अच्छी है। सो गाइस देखो यार, हीरो मोटोकॉर्प जो है वो बहुत ही बड़ा ब्रांड है, ट्रस्टेबल ब्रांड है और काफी दिन से जो इंडियन मार्केट में काम कर रहा है, आईसी इंजन वाली स्कूटर मोटरसाइकिल वगैरह सेल कर रहा है, इसलिए आपको जो है विडा की Electric Scooter में जो है सर्विस तो आपको जो अच्छी मिलने ही वाली है, नो टेंशन, आप इसको जो परचेस कर सकते हो। इसलिए आपको जो है हीरो मोटोकॉर्प के ब्रांड में भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, सर्विस आपको बेस्ट ही मिलने वाली है। उसके बाद नेक्स्ट ब्रांड के बारे में गाइस बात करते हैं, वो आपको देखने को मिल जाता है एथर एनर्जी। दोस्तों एथर एनर्जी की जो Electric Scooter है वो सबसे पहले जो पावरफुल Electric Scooter है, आप फर्स्ट टाइम शोरूम में जाओगे तो आपको जो है सर्विस मिलेगी, वैसी सर्विस आपको जो बाद में भी देखने को मिलने वाली है, क्योंकि एथर के जो डीलरशिप वगैरह जो शोरूम वगैरह है वो कम है, बट आपको जो सर्विस काफी क्वालिटी सर्विस जो है पहले से ही दे रहे हैं। मतलब ऐसा नहीं कि स्टार्टिंग में जैसे ओला यहाँ पर जो काफी दिक्कतें कर रहा था कस्टमर को, बट अभी जो है अच्छा काम कर रहा है, वैसा जो एथर एनर्जी जो है पहले से अच्छी काम कर रही है, काफी क्वालिटी सर्विस प्रोवाइड कर रही है पहले से ही, और अभी भी यहाँ पर जो है क्वालिटी सर्विस जो एथर एनर्जी प्रोवाइड करती है एंड बहुत ही पावरफुल Electric Scooter है। इनके जरा सी प्राइस ज्यादा है बट आपको जो है क्वालिटी सर्विस मिलने वाली है एंड पावरफुल Electric Scooter तो मिलने वाली है, विद आपको फीचर्स वगैरह भी देखने को मिलने वाले हैं। बात करते हैं नेक्स्ट ब्रांड के बारे में गाइस, वो देखने को मिल जाता है दो नंबर पर गाइस है टीवीएस। तो सेम गाइस जैसे टीवीएस जो है अभी मतलब मैंने हीरो मोटोकॉर्प के बारे में बोला, वैसे जो आपको टीवीएस का ब्रांड जो है iQube Electric Scooter सेल कर रहा है, सर्विस आपको जो है काफी अच्छी मिलने वाली है, बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी Electric Scooter की है एंड अभी तक जो है काफी सारे यहाँ पर जो कस्टमर ने टीवीएस की जो iQube Electric Scooter ली है, काफी कस्टमर हैप्पी भी है एंड जो है टाइम टू टाइम आपको सर्विस भी देखने को मिल जाते हैं। एंड मोस्टली वेटिंग यहाँ पर जो इनका प्रोडक्ट है TVS iQube ST.
जो कि आपको कुछ ही दिन के बाद देखने को मिलने वाला है, जिसमें आपको जो है ट्रू रेंज 145 किलोमीटर मतलब आपको जो है ट्रू रेंज 150 किलोमीटर तक आपको जो है टीवीएस के मॉडल में देखने को मिलने वाली है। इसीलिए आपको रेंज भी अच्छी मिलेगी, क्वालिटी स्कूटर मिलने वाली है और अच्छी खासी आपको सर्विस भी देखने को मिलने वाली है। अगर आप 2023 में लेने का प्लानिंग कर रहे हो तो TVS iQube electric scooter भी आप चेकआउट कर सकते हो। तो चलिए यार, बातें हमने काफी की, बात करते हैं नंबर वन ब्रांड के बारे में जो आपको क्वालिटी स्कूटर भी प्रोवाइड करता है, प्लस आपको जो सर्विस भी काफी अच्छी आपको देखने को मिलने वाली है। इंडिया की सबसे पहली जो बिल्ड क्वालिटी में Electric Scooter में बेस्ट बिल्ड क्वालिटी आपको देखने को मिल जाती है। जैसे कि आप सभी को पता होगा बजाज की चेतक Electric Scooter, जिसमें आपको जो है मेटल की बॉडी देखने को मिल जाती है, विद आपको जो है 95 किलोमीटर का रेंज प्रोवाइड हो जाता है एंड सर्विस तो गाइस आपको अच्छी मिलने वाली है। स्टार्टिंग से लेकर अभी तक जो है काफी सारे कस्टमर को जो है अच्छी सर्विस प्रोवाइड हो जाती है। एंड गाइस अभी तक जो है बजाज की जो चेतक Electric Scooter है उसको अभी तक कोई भी टक्कर नहीं दे पा रहा है। मैंने जो है पर्सनली गाइस मैंने इस Electric Scooter को चलाया, पावर भी अच्छी मिल जाती है। आप आग बंद करके जो है आप इस Electric Scooter को ले सकते हो अगर आपको जो है ज्यादा लाइफ चाहिए स्कूटर की, क्योंकि आप सभी को पता है जो प्लास्टिक बॉडी वगैरह होती है वो आगे जाकर खराब हो जाती है, उसकी लाइफ काफी कम हो जाती है, लुक इतना अच्छा नहीं लगता। बट आपको बजाज की चेतक Electric Scooter में मेटल बॉडी देखने को मिल जाती है, इसलिए आपको जो उसकी लाइफ भी ज्यादा होने वाली है, हार्ड क्वालिटी भी देखने को मिलने वाली है और सबसे ज्यादा मतलब इंडिया के सबसे पहली जो है बेस्ट बिल्ड क्वालिटी में जो है बजाज चेतक आती है। सो गाइज ये तो कुछ पांच ब्रांड, अगर आप 2023 में कोई Electric Scooter लेने का प्लान कर रहे हो तो इन पांचों में से ही चेकआउट जरूर करना, क्योंकि other electric scooter brand available है इंडियन मार्केट में, उनकी सर्विस अच्छी नहीं हो पाती, प्रॉपरली वो काम नहीं कर पाते एंड आगे जाकर जो आपको दिक्कत आ सकती है। अगर आपको जो Electric Scooter लेने के बाद नो टेंशन रहना है तो इन पांचों में से कोई भी आप चेकआउट कर सकते हो। सो गाइस वीडियो आपने यहाँ तक देख लिया, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। हम यहाँ पर जो डेली आप सभी के लिए ऐसे वीडियो लेकर आते रहते जो कि यार आप सभी के लिए काफी हेल्प करते हैं।